तो yogi मंत्रिमंडल में आयुष मंत्री बने दयाशंकर मिश्र काफी कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। अगले पांच सालों में राज्य के विकास को लेकर सरकार का क्या विजन है, इसके साथ ही क्या कुछ बड़े प्लान जानने की कोशिश की सहयोगी फैज ने।
मेरे साथ मौजूद हैं दयाशंकर मिश्र दयालु जी, जो आयुष मंत्री हैं, आ, बनारस से आते हैं। आ, इनको प्यार से इन लोग दयालु जी कहते हैं। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है RaftaarMedia में।
धन्यवाद।
आ, सर, मेरा सवाल ये है कि आ, जिस तरह से अभी आ, मुख्यमंत्री जी ने एक दिन सौ दिन का टास्क दिया है, विभाग को समझना है, समीक्षा करना है, आप लगातार आ, अस्पतालों का दौरा भी कर रहे हैं, क्या कुछ आपको लग रहा है इसमें अभी बीच में आयुर्वेद को प्रमोट करने के लिए आयुर्वेद अस्पताल जो है उसमें क्या कुछ कमियां दिख रही है जिसे आप दूर करना चाहेंगे?
कुछ गलतियों की वजह जो है वो लापरवाहियां हैं। हमने कुछ सवाल किए अपने लोगों से कि आप अगर एक as a director, as a principal, आप अगर सीधे अपने कमरों में जाके बैठ जाएंगे तो आपके कमरे तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन आप अस्पतालों का दौरा करिए, मरीजों की जो ओपीडी चल रही है उनके बीच में जाइए, जो डॉक्टर्स की टीम बैठी है उनके कमरों का मुआयना करिए कि वहाँ बैठने का सब कुछ। तो हमने थोड़ा सा कार्यप्रणाली को बदला है कि सिर्फ बैठ के कमरों से विद्यालय या आपके अस्पताल नहीं चलेंगे, आप हमेशा मोबाइल रहेंगे। जब आप घूमेंगे, आप देखेंगे उन कमियों को, फिर आप दूर करने का प्रयास करेंगे। हमने भी जो दौरा किया तो जो चीज़ें मेरी निगाह में आई हैं हमने उस पर तत्काल काम शुरू करा दिया। तीस दिन का टास्क दिया हूँ कि तीस दिन के अंदर मेरी निगाहों ने जितनी कमियों को महसूस किया है और देखा है उसको दूर करना है। बजट का रोना था तो उसके लिए हमने समस्त विभागों को दस लाख रुपया अपनी तरफ से, विभाग की तरफ से दिया है कि वो दस, वो छोटी मोटी कमियां, इमारतें नहीं हैं, इमारतें जो हैं अगर उनमें थोड़ी सी कमियां हैं तो उसको आप दूर कर लिए, चाहे वो बैठने की कुर्सियां हों, चाहे वो जले हुए पंखे हों, चाहे वो वाटर कूलर हो, चाहे अस्पताल की बाथरूम के, ये तो इस छोटी छोटी चीज़ों को हमने कहा इससे हमारी ओपीडी बहुत अच्छे अटेंडेंस के लिए बायोमेट्रिक अनिवार्य कर दिया है, जो पिछले दिनों छूट दी गई थी कि कोरोना के काल में। तो कुछ ऐसे कार्य हैं जिनसे कि शुरुआत, और जो मुख्यमंत्री जी का टास्क है सौ दिन वाला, वो हमको लगता है किसी एक आध दो बैठकों में निर्धारित हो जाएगा। फिर हम लोग बहुत बड़े तैयारियों के साथ जो टारगेट मिलता जाएगा उसको पूरा करते चले जाएंगे, तो अगला जो पाँच साल होगा वो अपने लक्ष्य के एकदम मिनट टू मिनट काम करेगा, जो लक्ष्य निर्धारित किया जाएगा उसको पूरा किया जाएगा।
आयुर्वेद के डॉक्टर जो है एलोपैथ की तरह प्रैक्टिस कर सकें, उसके लिए क्या कुछ आप लोग कर रहे हैं कि ताकि
कर रहे हैं। होम्योपैथ के भी डॉक्टर देखिए, आपको शायद गली, कोई मोहल्ला, कोई गली, कोई ऐसा चौराहा नहीं जहाँ आपको होम्योपैथ के डॉक्टर न मिल जाए। एक सस्ती इलाज की पद्धति है। हमारी आयुर्वेद में भी दवाओं पे जिस तरीके से काम हो रहा है, दवाई हमारे सर्वसुलभ हो रही हैं, रिसर्चेज हो रहे हैं उन पे, और लोगों को पता है कि इन दवाओं के साइड इफेक्ट नहीं होते, इसका कोई दुष् भविष्य में किसी शरीर के दूसरे अंगों पर कोई दुष्परिणाम नहीं होता, तो फिर वो उनका भरोसा और बढ़ रहा है इस पे। और आने वाला कल जिस तरीके से हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का, माननीय नरेंद्र modi जी का और uttarpradesh के यशस्वी मुख्यमंत्री जी का विशेष इस मंत्रालय पर कृपा है, उनका दबाव है, तो उस तरीके से मुझको लगता है कि आयुष मंत्रालय और ये विभाग अपने संपूर्ण उच्चता को प्राप्त करेंगे।
आपके लिए पहली प्राथमिकता क्या लग रही है कि अभी आयुष मंत्रालय में क्या प्राथमिकता, अभी सौ दिन है, फिर उसके बाद छः महीना, फिर दो साल, इस तरह से पहली प्राथमिकता क्या लगती है आपको, क्या करना
प्राथमिकताओं में हमारी ओपीडी है कि कोई ऐसी ओपीडी ना हो जिसमें कोई डॉक्टर अनुपस्थित मिले।
जी।
डॉक्टर बैठेगा, मरीज आएंगे, दवाएं मिलेंगी, तो जब उस दवाओं का असर उसके शरीर पर होगा तो निश्चित उसको महसूस होगा कि उन दवाओं ने उसको फ़ायदा पहुंचाया है। तो फिर वो व्यक्ति अपने परिजनों को लेके फिर उन अस्पतालों में लौटेगा। तो हमारी आ, सारा फोकस है कि हमारी ओपीडी बहुत समय से चले, हमारे अस्पताल चलें, हमारी दवाओं का वितरण बहुत अच्छे तरीके से हो, हम ज़्यादा से ज़्यादा उनको दवाएं जो सरकार बनाती है फार्मेसी के द्वारा, उन पर बाज़ार पे जो वो आधारित है वो कम से कम हो, बाज़ार में उनको न जाना पड़े। तो ये सारे प्रयास हमारे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे मेरे साथ दयाशंकर दयालु जी जो आयुष मंत्री हैं, लगातार अस्पतालों का दौरा कर रहे हैं और ये देखा जा रहा है कि आयुर्वेद चिकित्सा को और कितना बेहतर बनाया जा सके उसके लिए कोशिशें कर रहे हैं और कहीं ना कहीं yogi सरकार जिस तरह से स्वास्थ्य विभाग को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है, दयाशंकर दयालु जी उसमें अग्रसर हैं, आगे बढ़ चल कर काम करें। कैमरा पर्सन अनिल सैनी के साथ मैं फैज अहमद, Raftaar Media, लखनऊ।